कि नवस्कार दोश्यकों मैं हूँ आपका होश्टन दोस्ताजे शास्त्री और आज हम बात करेंगे वारिस खान के बयान के बारे में जी हाँ वारिस खान का बयान वायरल हो चुका है और हर हिंदुस्तानी के दिल में अपना एक जंगह बना चुका है चुकि वह दिल पर भूट थेस फाउचाना वाला भाशन है तो आज जावेद अख्तर जी ने इस पर कुछ बयान दिया है तो आए जानते हैं कि जावेद अख्तर जी ने क्या बयान दिया है पाकिस्तान बनने के बाद जो जिहां की मेंटेलिटी थी और जो मुस्लिम लीग की सोच थी वो पूरी की पूरी माइगरेट कर गए नहीं हमारे पास वेसी साब हैं वी हमारे पास वारिस पठान नाम का उनका इंपी है अले उसका आज मैंने स्टेट्मन पढ़ा वो कहता है हम पंदरा करोर हैं लेकिन हम सो करोर पे भारी पढ़े हैं अरे बेवा को चाहिए तो किया कितका काम कर रहा है कितकी नोकरी मैं आज यह अलग नहीं यह कभी अलग नहीं थे आज हर इस्टेट्मेंट यह मायं के लोगों का उसी मेंटारिटी का है उसी सपोर्ट का है इनका पस्केले तो आज फिर साथ में हुकोमत बना रहें जैसे सिंध में बनाई थी पंगाल में बनाई थे यह एक थाली के चट्टे इस तेश में इतने परसों के नाद अचानक आम इंसान जागा है अचानक उसको ऐसा लगा है कि यह तो कुछ अच्छा हो रहा है अब हमें एक होना है यह एकता जो आज मैं देख रहा हूं यह बड़े दूनों से सो रही थे अरी नहीं वगर सो से गई था आज उस एकता के स समय में तुम बता रहे हों तुम पंद्रा करोर हो तो तुम पंद्रा करोर ही रहोगे सोला नहीं हों बहुते है क्या अधिनी हों तुम उस एकता को उच्छा करती को तोड़ने के और मिठाने की कोशिक में के साथ हो और यह तुम्हें किसने राइटे दिया पंद्रा करोर का थेका लेने वाले जैसी के RSS VHP है यह हिंदुस्तां के सारे हिंदुों के बेहाब पर बात करते हैं हिंदुने राइट दिया है क्या भाई कि आप जो है आपने ठेका ले लिया सबका वो तो नहीं मानते आपको अगर मानते होते तो आपको 31 परसन गोल पुड़ी मिलता सी परसन गोल पिंसा यह लोगों से हमको चुकरना आए यह कहां ले जा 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 कि कौन है यह किस से प्रभावित गुरू को लोल कर ठी कि किताब में अगर किसी की तारीफ है तो वो है हिटलर की उनकी दो किताबे हैं एक अबंच अब थोट्स और दूसी वी और दे नेशन डिफाइंड है उसमें साफ साफ उनने ने लिखता है क्या हमको हिटलर से जो मारॉरेटी प्रभल्म सौल्व करना होता ना यह हिटलर से सीज़ना चाहिए जो उसने किया मगर हिटलर से एक और भाद भी सीखनी हमें चाहिए उने दुश्मनी सिर्फ जू से थी फिटलर बागी जर्मनी से कोई प्रावलम नहीं था उसे, उसने जूस को जब कॉंसेंट्रेशन केम में भेज़ दिया, ये डिटेंशन केम में भेज़ना चाहे हैं, तो क्या बागी लोगों को हराम से रहने दिया, सब खुश थे, किसी पर कोई दवाव नहीं था, खलक्त, औ कोई भी फाचिस का, वो एक तुश्मन पैदा करता है, यही तो जना ने बताया था, कि अगर हिंदुस्तान आजाद हो गया और तुमने अलग मुल्क नहीं बनाया, तो यह हिंदु तो तुम्हें खा जाएंगे, खत्म कर देंगें तुम्हें, भी मैं तो नहीं खत्म हुआ मगर यह खौब क्यों पैदा करते हैं, उसके बाद क्या होगा, मैं इस बुरे से बुरे वक्त में आज जो मेरे पास रादादी है और टंके की चोड़ पर मैं भोल सकता हूँ, आज भी पाकिस्तान में पुरे मसल्मान नहीं हो पाएंगे, तो तुम्हें वहां डिमोक्रसी क वहां के आगाम आदमी को पूरा हद दे दिया, भाई हिंदू तो गए, काफिर अब कहा हैं, अब तो सब अल्ला के बंदे हैं, अब खुश रहो, एक्ता से रहो, महंपत से रहो, अब तो नूरी नूर है चारों तरह, अब क्या प्राप्लम है, तुम्हारी हिस्ट्री में आ जानते हैं, अब क्या तकलीफ हैं, ये पहला कदर्म होता है, पहला जीने पे, फिरे पे पहला पैर रखते हैं, ये तुम्हे तबाह कर देंगे, इसलिए तुम अपने हुमन राइक्स की बात मत कुआ, ये जो को तुम ख़तरे में हो, तुम घिरे होगा हो दुश्मन से, इस जी को काईद में लेते हैं, जिसके बारे में कहते हैं कि हम तो तुम घिरे लगना हैं।